नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू Study24। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं बिहार में निकाली गई के बिहार में निकाली गई है केंद्रीय विद्यालय की ओर से नई नई भर्ती। तो बहुत सारे ज़िले में वैकेंसी आई हुई है। तो चलिए कौन-कौन से ज़िले में भी वर्तमान में आई हुई है हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं, तो लास्ट तक बने रहिएगा। और कौन-कौन से पोस्ट पे आई हुई है वैकेंसी इसके बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले बात करें कि अभी जो वैकेंसी आई हुई है, देखिए यहाँ पे केंद्रीय विद्यालय आईआईटी पटना की ओर से निकाली गई है, ठीक है। और इसके अलावा अगर हम देखें तो देखिए यहाँ पे वैकेंसी जो है केंद्रीय विद्यालय सहरसा की ओर से निकाली गई है। और यहाँ पे आप देखें तो केंद्रीय विद्यालय रेल पहिया कारखाना बेला यानी कि सारण छपरा बिहार की ओर से निकाला गया। तो तीन तीन डिस्ट्रिक्ट का मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। और ऐसा नहीं है कि दूसरे ज़िले में आप नहीं भर सकते, सभी ज़िलों में आप आवेदन कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं तो देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ शुरुआत से, पटना से शुरुआत करते हैं। तो देखिए कौन-कौन से पोस्ट पे, सभी जगह जो है पोस्ट एक ही है और योग्यता भी एक ही है, तो हम लोग एक ही वीडियो में सारा का सारा एक बार में देख लेंगे कैसे क्या करना है। तो देखिए यहाँ पे इंटरव्यू आयोजित की जा रही है जिसमें आप भाग ले सकते हैं। केंद्रीय विद्यालय आईआईटी पटना बिहटा में सत्र 24-25 के लिए अंशकालिक संविदा शिक्षकों की नियुक्ति हेतु शिक्षकों का पैनल बनाने के लिए वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन दिनांक 2 मार्च 2024 को पूर्वाह्न 9 बजे से किया जाएगा। पद का विवरण निम्न प्रकार है। कौन-कौन से पद हैं तो देखिए पद जो है प्राथमिक शिक्षक का पीआरटी का है, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर का है एंड स्पेशल एजुकेटर का है। तो ये तो पटना का हो गया। अगला हम लोग देखते हैं ये जो आपका सहरसा से निकाली गई है इसमें कौन-कौन से पोस्ट है। तो ये इसमें भी आप देखेंगे तो पीएम श्री केंद्रीय विद्यालय सहरसा में सत्र 24-25 हेतु अनुबंधन आधारित पूर्णता अंशकालिक संविदा पर निम्न पदों का पैनल तैयार करने हेतु वॉक इन इंटरव्यू आयोजित किया जा रहा है, जिसमें आप देख पा रहे होंगे पीजीटी केमिस्ट्री, हिंदी, कॉमर्स के लिए 29/2/2024 को 8:30 बजे इंटरव्यू आयोजित की जाएगी। टीजीटी इंग्लिश के लिए और मैथ के लिए 29/2/2024 को आयोजित की जाएगी। और primary teacher, computer instructor, counsellor और बाल वाटिका टीचर और sport coach, cricket, kho kho, kabaddi, badminton और साथ में जो है नर्स की भी भर्ती निकाली गई है, जिसका भी इसका भी देखिए 29 फरवरी को ही इसका इंटरव्यू आयोजित किया जाएगा। तो फॉर्म डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे देखिए वेबसाइट बताई गई है Saharsa dot K V S dot A C dot in से आप फॉर्म को डाउनलोड करके भर सकते हैं। फॉर्म मैंने डाउनलोड कर लिया, मैं आपको दिखाऊंगा कैसे आप क्या क्या भरना है। इसके अलावा देखिए अब जो तीसरा मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ वो है केंद्रीय विद्यालय रेल पहिया कारखाना बेला सारण छपरा बिहार, ठीक है। तो इसके लिए भी वैकेंसी निकाली गई है। आगामी सत्र 24-25 में अंशकालिक संविदा शिक्षकों का पैनल तैयार कर उनकी सेवाओं को विद्यालय की आवश्यकता अनुसार लेने के लिए केंद्रीय विद्यालय रेल पहिया कारखाना बेला में वॉक इन इंटरव्यू का आयोजन निम्न विवरण के साथ किया जा रहा है। तो इच्छुक उम्मीदवार अपने सभी मूल दस्तावेजों, उनकी एक एक स्व स्व अभिप्रमाणित छाया प्रति तथा फोटोग्राफ के साथ सुबह नौ बजे से ग्यारह बजे तक पंजीकरण कर भाग ले सकते हैं। प्राथमिक शिक्षक शिक्षक, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर, डांस, संगीत कोच एवं गेम कोच और देखिए टीजीटी टीचर, जिसमें सब्जेक्ट जो है हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान विज्ञान और संस्कृत के लिए टीजीटी की भर्ती की जा रही है, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर। वहीं पे आप ये नीचे और देखेंगे तो स्पेशल एजुकेटर और नर्स की भी भर्ती की जा रही है। यहाँ पे डेट आप देख पा रहे होंगे ग्यारह मार्च और बारह मार्च को ये इंटरव्यू आयोजित की जाएगी। अब यहाँ पे योग्यता है तो देखिए यहाँ पे केवीएस संगठन के वेबसाइट से आप योग्यता देख सकते हैं और बायोडाटा फॉर्म आप Saran Bela dot K V S dot A C dot in पे जाके आप बायोडाटा फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं और विशेष जानकारी के लिए इस नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। तो सभी का सभी फॉर्म जो है मैं आपको एक जगह उपलब्ध करवाने वाला हूँ, ठीक है। ये नहीं कि आपको अलग-अलग वेबसाइट पे जाके आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, ऐसा कुछ नहीं है। मैं आपको एक जगह सारे के सारे उपलब्ध करवा रहा हूँ। सबसे पहले योग्यता वगैरह आप लोग देख लीजिए, उसके बाद अगर आप इसमें एलिजिबल है तो आप आवेदन करें। देखिए योग्यता सभी में सेम है, इसलिए मैं आपको एक ही दिखा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि पोस्ट एक ही है, सैलरी भी एक ही है, सब कुछ एक ही है। तो यहाँ पे आप देखेंगे पीआरटी की बात करें, प्राथमिक शिक्षक की और computer instructor and special educator का लिए देखिए यहाँ पे बताया गया है क्वालिफिकेशन पीआरटी के लिए उम्र, पहले सबसे पहले उम्र बताया गया कि minimum and maximum age limit जो है 18 से पैंसठ साल के लोग इसमें भाग ले सकते हैं। प्राइमरी टीचर के लिए बताया गया है सीनियर सेकेंडरी पास होना चाहिए, ठीक है, 50% अंकों के साथ, और साथ में दो साल का डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन यानी डीएलएड होना चाहिए, या फिर अगर ये नहीं है तो आपका सीनियर सेकेंडरी यानी इंटरमीडिएट 50% अंकों के साथ चार साल का बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन यानी कि बीएलएड बीएलएड होना चाहिए, या फिर अगर ये भी नहीं है तो और में और बताया गया है कि सीनियर सेकेंडरी के साथ 50% अंकों के साथ दो साल का दो साल का diploma in education special education यानी डीएड मांगा गया है, ठीक है, डिप्लोमा इन एजुकेशन यानी कि डीएड मांगा गया है। अगर ये भी नहीं है तो अगर आपने ग्रेजुएशन के साथ 50% अंकों के साथ बैचलर ऑफ एजुकेशन प्राइमरी, ठीक है, प्राइमरी बीएड अगर आपने कर रखा है तो भी आप जाके इसमें भाग ले सकते हैं। अब देखिए एलिजिबिलिटी एलिजिबिलिटी टेस्ट वगैरह के बारे में भी कुछ जानकारी दी गई है, तो आप यहाँ पे जान देख सक, देख सकते हैं। और इसमें बताया गया है अगर आप कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए भर्ती पे जाना चाहते हैं तो देखिए क्वालिफिकेशन इसमें बताई गई है 50% मार्क्स के साथ बी या फिर बीटेक होना चाहिए, साइंस, आईटी या फिर BCA, MCA, BSc computer science अगर आपके पास है तो आप कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए जा सकते हैं। या फिर देखिए अगर ये भी ये नहीं है ऊपर वाला तो आपके पास बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री है किसी भी सब्जेक्ट से या या फिर मैथमेटिक्स से, तो भी आप इसमें जा सकते हैं। और कंप्यूटर एप्लीकेशन यानी कि डीसीए वाले भी इसमें जा सकते हैं। सॉरी, यहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट ग्रेजुएट यहाँ पे बताया गया इन कंप्यूटर एप्लीकेशन अगर आपके पास है तो जा सकते हैं। इसमें आगे देखते हैं अगर वो भी नहीं है तो आपके पास अगर ग्रेजुएट की डिग्री है और साथ में post graduate diploma in computer application है तो पीजीडीसीए अगर आपके पास है तो भी आप जाके इसमें भाग ले सकते हैं। और यहाँ पे बताया गया है प्रोफिशिएंसी आपका टीचिंग जो है हिंदी इंग्लिश में आना चाहिए आपको। स्पेशल एजुकेटर के लिए डीएड मांगा गया है स्पेशल एजुकेशन में, और यहाँ पे सैलरी के रूप में बताया गया है इक्कीस हज़ार पाँच सौ रुपये दिखाया गया है, ठीक, इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये दिखाया गया है। तो अगर आप इसमें भाग लेना चाहते हैं, देखिए सैलरी सभी का एक ही है और फॉर्म भी सभी का एक ही है। सिर्फ फॉर्म में देखिए ये बदलाव है कि यहाँ पे पटना लिखा हुआ है, सहरसा वाले में सहरसा लिखा हुआ है और छपरा वाले में छपरा बेला लिखा हुआ है। तो मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे फॉर्म मुझे मेरे पास उपलब्ध है, ये तो मैं आपको पटना वाला दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो इसमें भी देखिए क्या क्या आपको भरना है, किस पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं वो लिखना है, नाम लिखना है, डेट ऑफ बर्थ लिखना है, फादर हस्बैंड का नाम लिखना है, एड्रेस वगैरह लिखना है मोबाइल नंबर के साथ, और कोई अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर मांगा गया है। फिर अगर आप आपकी कैटेगरी जो है S C S T O B C जो भी है वो ये लिखने के लिए यहाँ पे कह रहा है। फिर यहाँ पे पैन कार्ड नंबर मांगा जा रहा है, नेशनलिटी मांगी जा रही है और क्वालिफिकेशन का डिटेल वगैरह और एक्सपीरियंस टीचिंग टीचिंग एक्सपीरियंस अगर आपके पास है तो उसको डिटेल को यहाँ पे फिल करना है। इसके अलावा देखेंगे तो यहाँ पे सिग्नेचर वगैरह है और ज़्यादा कुछ फॉर्म में नहीं है, ठीक है। फिर अगर आप देखते हैं कि ये केंद्रीय विद्यालय रेल व्हील प्लांट जो आपका है, रेल कारखाना बेला में जो कि सारण में है, तो उसमें भी फॉर्म निकाल दी गई है। आप देख पा रहे होंगे ये फॉर्म निकाली गई है, इसमें भी वही सब चीज़ें हैं। पोस्ट का नाम लिखना है, किस पोस्ट के लिए आप आवेदन कर रहे हैं, कैंडिडेट का नाम यहाँ पे भरना है, फादर या हस्बैंड का नाम भरना है, फुल एड्रेस यहाँ पे लिखना है, मोबाइल नंबर, दो मोबाइल नंबर मांगा जा रहा है तो दो मोबाइल नंबर और date of birth, email ID और यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मांगी गई है। यहाँ पे एक्सपीरियंस का डिटेल मांगा गया, अगर आपके पास है तो भरे, नहीं तो खाली छोड़ दे। अंडरटेकिंग के बाद नीचे सिग्नेचर है, डेट है। तो इसी प्रकार से अगर आपको सभी का सभी फॉर्म डाउनलोड करना है, ठीक है, और कहाँ कैसे भेजना है उसके लिए नोटिफिकेशन को पढ़ना है, तो नोटिफिकेशन कहाँ से आपको मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ।
आपको कुछ नहीं करना है, आप सीधे आ जाए रोजगार बिहार डॉट कॉम पे और यहाँ पे आने के बाद देखिए ज्वाइन व्हाट्सअप ग्रुप दिया हुआ है, इस पर आपको क्लिक करनी है। क्लिक करते ही लिंक खुल जाएगी। लिंक खुलने के बाद यहाँ पे देखिए व्हाट्सअप चैनल दिखाई दे रही है, बस इस पर आपको क्लिक करनी है। व्हाट्सअप आपका ओपन हो जाएगा, उसमें फॉलो का ऑप्शन मिलेगा, फॉलो कर लीजिए। तो आपको जितने भी फॉर्म आई हुई है केवीएस की ओर से, सारे के सारे फॉर्म आपको पीडीएफ में, फ़ोटो में, जेपीजी में सारा कुछ उपलब्ध करवा दिया गया है ग्रुप में, तो वहाँ से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वगैरह आप खुद से देख सकते हैं नोटिफिकेशन में, क्योंकि एक एक करके अगर मैं आपको बताने लगूँ कि कहाँ फॉर्म भेजना है, कैसे भेजना है, तो बहुत ज़्यादा लंबा वीडियो बन जाएगा, इसलिए मैंने आपको शॉर्ट में बताया है तीनों का। तो जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए इस ग्रुप से जाके और अपना अपना फॉर्म फिलअप करिए। तो मैं मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।